And welcome back again. आज हम लोग पढ़ेंगे First Flight का lesson 3, two stories about flying का फर्स्ट पार्ट, First Flight. ये स्टोरी Liam O' Flaherty द्वारा लिखा गया है। इस स्टोरी में एक यंग बर्ड का ये एक अकाउंट है। उस यंग बर्ड को काफ़ी डर लगता है उड़ने में, क्योंकि वो उसकी पहली उड़ान थी, इससे पहले कभी वह उड़ा नहीं था। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। ऐसे मैंने एक चीज़ नोटिस किया है, आप लोगों को जब मैं वीडियो पोस्ट करता हूं तो उस वीडियो को आप लोग सिर्फ एक वन टाइम क्लिक करके देख लेते हो, उसे पूरा सुनते नहीं हो। जब तक सुनोगे नहीं तो मैं जो ये मेहनत आप लोगों के लिए करता हूँ क्लास 10 के स्टूडेंट्स के लिए, वो तो बेकार चला जाएगा। मेरा पर्पस ये मोनेटाइजेशन नहीं है, मेरा पर्पस है आप लोगों का एजुकेशन, आप बेटर एजुकेशन ले सकें, फ्री में एजुकेशन ले सकें, अच्छे से लेसन को समझ सकें, जो भी डाउट्स हो उस डाउट्स को आप पूछ सकें, कोई भी कमेंट्स वगैरह, कोई सुझाव, वो सब के लिए मैं हमेशा वेट करता रहता हूँ। लेकिन आप लोग बस वन क्लिक करते हो और आगे बढ़ जाते हो। मैं यह चाहता हूँ कि आप सभी जितने भी क्लास 10 में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं वो मेरे पूरे वीडियो को ज़रूर सुनें। ज़्यादा लेंदी वीडियो होता नहीं है, और सुन करके देखें कि क्या कहीं कोई अच्छी बातें हैं, क्या कोई कमी रह गई, तो उसे कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए हम शुरू करते हैं। ये स्टोरी Liam O' Flaherty द्वारा लिखा गया है और it is an account of a young bird that is afraid to fly for the first time. ये एक अकाउंट है एक यंग बर्ड जो Seagull है उसके बारे में। उसके मन के अंदर हेजिटेशन रहता है, उसे डर लगता है उड़ने से। उसे बस यही लगता है कि कहीं अगर उसका विंग्स जो है वो सपोर्ट नहीं किया उसका तो वो गिर करके मर जाएगा। तो यहाँ ही लिखा हुआ है, इसलिए ये पता चलता है कि ये जो young seagull है वह मेल है। तो he believes that his wings would not support him despite his younger siblings flying fearlessly with much shorter wings. He could not gather the courage to do the same. कहता है उससे छोटा उसका भाई बहन था, और सिबलिंग मतलब होता है सहोदर भाई बहन, वो बिना डर के उड़ रहे थे, जबकि उनके पंख young seagull से छोटे थे, फिर भी वह उड़ रहे थे। लेकिन यह जो young seagull है वह अपने साहस को बटोर कर और उड़ने में असक्षम महसूस कर रहा था अपने आप को। The story by Liam O' Flaherty was a major Irish novelist.
Short story writer and ranked as one of the foremost social writer in the first part of the twentieth century. ये स्टोरी है Liam O' Flaherty द्वारा लिखा गया। इसके जो राइटर हैं ये आयरलैंड के नॉवेलिस्ट हैं, शॉर्ट स्टोरी लिखा करते थे और ट्वेंटीथ सेंचुरी के फर्स्ट पार्ट में ये सबसे फॉरमोस्ट सोशल राइटर्स थे। यानी कि ये अपने कहानी में कुछ ऐसी बातें लिखा करते थे जो सामाजिक, अ, समस्याएं हुआ करती थीं और अभी भी हुआ करती हैं। इनका जो स्टोरी है his first flight, ये एक सीगुल के बारे में है। Who is afraid to fly for the first time. पहली बार उड़ान उड़ने में उसे काफ़ी डर लग रहा है, इसी के बारे में यह कहानी है। डर उसको इसलिए लगता है क्योंकि ये उसकी पहली उड़ान थी और उसे यह विश्वास था कि उसका जो पंख है वह सपोर्ट नहीं करेगा। Despite his younger siblings flying unafraid, even when they have much shorter wings, he could not gather the courage to do the same. He was punished to stay hungry if he did not try. Thus it was his mother that pressured him to fly by using food as a trap. देखिए, ये जो younger siblings हैं वह उसके जो सहोदर भाई बहन थे वह उड़ रहे थे, जबकि उनके पंख अपने भाई से, बड़े भाई से छोटे थे। फिर भी जो younger seagull था वह अपने करेज को बटोर नहीं पाता था, उसे समेट करके एक साहसी कार्य करने के लिए वह तैयार नहीं हो पाता था। तो परिवार वालों ने उसे सजा दिया कि तुम अगर उड़ेगा नहीं तो भूखा ही रहेगा और अपने केव में ही रहेगा। सभी उसको छोड़ करके चले गए, उड़ गए। लेकिन माँ तो माँ होती है, माँ के लिए सभी बच्चे एक जैसे होते हैं। इस कहानी में यह दिखाया गया है कि माँ जो है वह अपने बच्चे को उड़ने के लिए किस प्रकार से प्रेरित करती है। वो उसके लिए जो उसका फेवरेट फूड है फिश, वह चोंच में दबा करके उसके नज़दीक आती है और उसे उड़ने के लिए प्रेरित करती है। कैसे, हम लोग ये जानेंगे इसमें, ठीक है। तो हम लोग पहले देखते हैं इसके कैरेक्टर कौन-कौन से हैं इस हमारी कहानी में। तो कैरेक्टर है एक young seagull, जो मेन कैरेक्टर है, इसी के चारों तरफ पूरी कहानी जो है वह घूमते रहती है। उसके बाद के कैरेक्टर हैं उसके siblings, यानी कि जिसमें दो ब्रदर हैं, one older and one younger, एक बड़ा एक उससे छोटा, और एक younger sister है। Father seagull है, फिर Mother Seagull है। Mother seagull जो है कहता है who is the source of support for this young seagull. माँ जो है यही young seagull के सपोर्ट में रहती है। She is the sole confident builder. यही एकमात्र ऐसी कैरेक्टर है जो young seagull के अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ाती है।
She even took a daring step of punishing her offspring from the cliff to forget his fear. अब देखो, यह है बहुत ही दयालु, लेकिन यह अपने young seagull को सिखाने के लिए, उसे रास्ते पर लाने के लिए एक बहुत ही डेयरिंग वाला स्टेप उठाती है। इसमें वह उसे पनिश भी करती है और इस पनिशमेंट के चलते वह लाइफ का लेसन सीख जाता है। तो हम लोग चलिए अब आगे बढ़ते हैं। The young seagull left alone on the ledge. Why? Young seagull जो है वह अपने लेज पर, लेज देखिए क्या होता है कि पहाड़ी क्षेत्र जो होता है, जो सबसे ऊंचा पहाड़ होता है, पहाड़ की जो चोटी होती है उस पर कुछ जगह ऐसा होता है जहाँ से, अ, जो आगे प्रोट्रूड यानी कि निकला हुआ रहता है, तो वैसे जगहों पर ये वाटर बर्ड्स रहा करते हैं, उसको लेज कहते हैं। स्टोरी स्टार्ट्स होता है young seagull के, young seagull के बारे में बता, बता करके कि वह अपने लेज पर अकेला है, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स जो हैं वह उड़ करके चले गए। उसका जो younger siblings है वो एक दिन पहले उड़ गए थे और उसके माँ और बाप भी उड़ गए थे। इसलिए क्योंकि उड़ने का प्लान सभी का था, सभी उड़ जाते। young seagull जो है उसको भी उड़ने के लिए कहा गया, लेकिन वह उड़ने से डर रहा था, तो अपने डर के कारण वह फ्लाई करने का अटेम्प्ट ही नहीं कर पाया और वह वहीं अपने डर के कारण लेज पर ही अकेला रह गया। He did not trust his wings even when his wings were way bigger than his younger siblings. कहता है उसे अपने पंखों पर विश्वास ही नहीं था, जबकि उसका पंख उसके भाई बहन के पंख से ज़्यादा बड़ा था, फिर भी उसके अंदर करेज नहीं था। हम <clears throat> जहाँ एजुकेशनल सेक्टर्स में देखते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस होता है और कुछ ऐसे होते हैं जिनको आता तो है लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं होता है। कॉन्फिडेंस की बात है ये। तो कहता है he was scared of the vast sea beneath and convinced himself that he could never fly. यह young seagull उड़ने से पहले आगे देखता है कि बाप रे बहुत बड़ा नीचे समुद्र है, तो अपने आप को वह कन्विंस कर लेता है कि भाई इतना बड़ा समुद्र है, इसे मैं पार नहीं कर पाऊंगा, उड़ नहीं पाऊंगा, गिर जाऊंगा और मर जाऊंगा। His father and mother came around calling him, threatening him that will not get any food unless he flies. उसके फादर मदर उसके पास उड़ते हुए आए और कहे कि तुम्हें भोजन नहीं मिलेगा अगर तुम नहीं उड़ोगे तो, भूखा ही छोड़ देंगे, हम सब चले जाएंगे, तुमको भूखा ही छोड़ देंगे। इतना कहने के बावजूद भी वह अपने करेज को स्टोर नहीं कर पाया। Yet he could not gather the courage to fly. तब भी वह उड़ने के लिए साहस नहीं बटोर पाता है। रिजल्ट क्या होता है कि वह काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा होता है, काफ़ी उदास होता है और इस तरह से वह अपने लेज पर अकेला ही होता है और यूजुअली वह सो जाता है। अब भूख के कारण कभी-कभी नींद आती भी है और कभी ज़्यादा भूख के कारण नींद नहीं भी आती है। कितना देर तक सोता है? The parent teaching the art of flight. इस कहानी में आगे बताया गया है कि पेरेंट जो हैं वह आर्ट ऑफ फ्लाइट अपने उन siblings को सिखा रहे थे जो उड़कर चला गया।
तो पूरे फैमिली मेम्बर्स जो है वो उड़ करके चले गए और ऐसा हो, ये जो घटना है उड़ने की घटना, ये होने <clears throat> ये होने का 24 घंटा हो चुका था। यानी it was 24 hours and more that no one had come near him. 24 घंटे हो चुके थे और कोई भी young Seagull के नज़दीक नहीं आया। All he did was watch everyone fly, his parents teaching his siblings and perfecting them in the art of flight, how to skim the waves and how to dive for fish. His older brother caught his first fish, which he ate at a rock, while his parents proudly celebrated it. That morning, his family walked about on a big plateau, laughing at his cowardice. देखिए, all he did was watch everyone fly. क्या किया young Seagull अपने Ledge पर रहते हुए? वो बेचारा सिर्फ देख सकता था, वहाँ उसके भाई बहन मम्मी पापा सभी उड़ रहे थे और उसके जो पेरेंट्स थे वह उनके छोटे भाई बहनों को उड़ने की कला सिखा रहे थे। वो उसे परफेक्ट कर रहे थे उड़ने में कि कैसे हवा में गोता मारना है, कैसे हवा में उड़ते हुए पानी में गोता मार करके मछली पकड़ करके उड़ जाना है। उसके जो, उससे उम्र में जो ज़्यादा बड़े भाई था young Seagull का, वह अपना पहला मछली पकड़ा सीखने के बाद। जब पकड़ा तो सारे फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो उसका हौसला बढ़ा रहे थे, कैकल कर रहे थे उसके चारों तरफ उड़ करके कि वाह वाह तुमने अपना पहला शिकार पकड़ लिया। वो उसको खा रहे थे। उस सुबह सारा फैमिली मेम्बर जो है बड़े प्लेट्यू पर चला गया और सभी इधर मुड़ करके young Seagull की तरफ देख करके उसके कायरता पर हंस रहे थे कि तुम कायर है तो तुम भूखा वहीं रहेगा, हम लोग सब तो इधर आ गए, अगर भूख लगी है, अगर खाना चाहिए तो फिर उड़ना पड़ेगा, उड़ करके आओ इधर। The young seagull suffer from heat and hunger. अब young Seagull जो था वो अपने Ledge पर था तो कितना देर तक रहता, उसे भूख भी लगी थी। अब भूख के कारण गर्मी का एहसास भी हो रहा था। अगले दिन सुबह हुआ। The sun had risen and he was feeling the heat more than ever because he was empty stomach since the night before. अगले दिन सूर्योदय हुआ। सूर्योदय होने के बाद जब दोपहर हुई तो गर्मी ज़्यादा एहसास होने लगा उसको, क्योंकि वो भूखा पेट था, खाली पेट था, कुछ नहीं खाया था वह। He stepped out of his ledge and pretended to sleep on one leg to get the attention of his family. तो वह सोचा कि कुछ ऐसा एक्टिंग करते हैं कि हमारे फैमिली मेम्बर्स जो भी हैं उनका अटेंशन मेरी तरफ आए। तो वह अपने Ledge से बाहर निकलता है। Ledge से बाहर निकलने के बाद वह <clears throat> एक पैर पे खड़ा होकर के, एक पैर पंख में छुपा करके, एक आंख बंद करके वह ऐसा प्रिटेंड कर रहा था जैसे वह भूख के मारे अब बेहोश हो जाएगा, ताकि उसके ऐसा करने के पीछे एक ही कारण था कि उसके फैमिली मेम्बर जो भी हैं उनका अटेंशन उसकी तरफ आए। Yet no one notice him, तो भी किसी ने नोटिस नहीं किया।
His siblings were dozing off. His father was cleaning his feather with his beak and his mother was standing on another plateau eating fish while she noticed him. देखिए सब क्या क्या कर रहे थे, तो उसके जो भाई बहन थे वो खा पी करके थोड़ा सा नींद ले रहे थे। उसका फादर जो है वो अपने पंखों को प्रीनिंग कर रहा था अपने चोंच से। उसकी माँ जो है दूसरे पठार पर खाना खा रही थी, मछली पकड़ी जो थी उसको खा रही थी और खाते खाते वह अपने young seagull को नोटिस की। The seagull got mad on seeing the fish because he was very hungry and he loved to tear away fish and scrape his beak now and then, which his mother was doing then. अब young seagull जो है वो जब मछली को देखता है, मछली देख करके यानी कि वो तो उसका भोजन था, तो वह देख करके वह पागल जैसे करने लगता है। वह <clears throat> कुछ प्रिटेंडेड करता है, जैसे बच्चे जो छोटे बच्चे होते हैं वह माँ को देख करके जब कभी आ, उनको क्या कहता है उसको ज़्यादा लव दिखाने का मन करता है तो वो हाथ पैर पटकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो young seagull था वह भी अपने चोंच को पत्थर पे रगड़ रहा था, दाएं बाएं दाएं बाएं। माँ देख रही थी कि जो बच्चा है ये खाना खाने के बाद चोंच ऐसा करता, शार्प करता अपने चोंच को, तो ऐसा कर रहा है। अब young seagull जो है वह भोजन के लिए काफ़ी ज़्यादा विनती करता है, तो वह अपनी माँ को अपने आवाज़ में बुला बुलाता है, पुकारता है। He calls for mother to bring him a piece of fish, to which she replied angrily. वह जो है अपनी माँ को आवाज़ देता है, कहता है थोड़ा सा मछली का टुकड़ा मुझे भी दो, जिस पर उसकी माँ जो है वह गुस्से से जवाब देती है। Yet he kept begging her for a piece of fish. अब माँ गुस्से से जवाब देती है, फिर भी जो young seagull है वह मछली का टुकड़ा मांगते रहता है। एक आध मिनट के बाद जो Mother Seagull है वह एक मछली का टुकड़ा अपने चोंच में पकड़ती है और उड़ना शुरू करती है उसकी तरफ। अब जब वह देखता है कि भोजन मेरी तरफ आ रहा है तो वह बड़ा खुश भी होता है और थोड़ा सा बचकानी हरकत करने लगता है। The seagull leaned towards her by the end of the cliff, trying to reach the fish, but he could not get it, get at it. <clears throat> अब देखिए, अब जो इसमें बता रहा है कि जो young seagull था वह देखा कि उसकी माँ मछली लेकर के उसके पास आ रही है। माँ उड़ती हुई आ तो रही थी, लेकिन cliff के नज़दीक आकर के अपने बेटे के पहुँच से थोड़ा दूर वह रुक गई। अब जब रुक गई तो जो young seagull है वह सोचने लगा कि ये माँ जो है वो भोजन लाई इतनी दूर से दे नहीं रही है, आखिर क्या बात है। तो माँ से वह पूछता है, तो माँ कहती है एक बार जंप करो और ये भोजन ले लो। ये सोचता है चलो जंप करना अच्छी बात है, जंप करेंगे, मछली का टुकड़ा अपने चोंच में ले लेंगे, फिर cliff पर वापस उतर जाएंगे और हम खा लेंगे। <clears throat> ऐसा सोच करके वह अपना पूरा करेज बटोर करके उछलता है young seagull. जैसे वह उछलता है तो उसकी माँ थोड़ा पीछे हट जाती है। जब पीछे हट जाती है तो यह अपना जंप थोड़ा स्प्रैंग कर लिया था ज़्यादा, तो यह cliff पर वापस नहीं लौट पाया, वह नीचे गिरने लगा।
अब जब नीचे गिरने लगा तो उसके मन में डर समा गया कि अब तो गिर रहे हैं हम, ये माँ क्या कर दी, ये तो मेरा प्राण ले लेगी, अब तो नीचे गिर करके मर जाऊंगा मैं। लेकिन क्लिफ से नीचे बेनिथ तक का हाइट काफ़ी ज़्यादा था तो गिरने में समय लगा। जब वह आधे रास्ते तक गिरा तब तक तो उसको डर लग रहा था, लेकिन आधे के बाद जब वह गिर रहा था तो उसे यह महसूस हुआ कि हवा जो है वो उसके पंख के नीचे से गुजर रहा है और हवा का जो प्रेशर है उसके कारण उसका दोनों पंख खुल गया। खुल गया तो जिस स्पीड से पहले वह गिर रहा था वो स्लो हो गया, अब वह स्लोअर स्पीड से नीचे गिर रहा था। तो जो उसकी माँ थी वह कही कि बेटा ये जो तुम्हारा पंख खुल गया इसे अब फ्लैप करो, ऊपर नीचे करो। माँ के कहने पर अब कहता है ना कि मरता क्या ना करता, तो वो तो मरने वाला था। तो माँ जैसा कही वह विंग्स को जब फ्लैप किया तो थोड़ा ऊपर उठा। जब ऊपर उठा तो उसके मन के अंदर का जो डर था वह थोड़ा ख़त्म हुआ। माँ बोली देखो फ्लैप किया तो तुम ऊपर उठा, फिर फ्लैप करो फिर ऊपर उठेगा। तो वह फिर फ्लैप किया, <clears throat> फिर फ्लैप किया तो थोड़ा और ऊपर उठा। उसके मन में एक साहस जैसा बनने लगा कि नहीं अब तो मैं नहीं मरूंगा, नहीं गिरूंगा और नहीं मरूंगा। तो वह पंख को फैलाने लगा, फड़फड़ाने लगा और थोड़ी ही देर में क्या देखता है कि उसके चारों तरफ उड़ते हुए उसके पिता आ गए, उसके भाई बहन आ गए, चारों सर्कल में घूम रहे हैं और सभी उसका काफ़ी ज़्यादा हौसला बढ़ाते जा रहे हैं कि और फ्लैप करो और फ्लैप करो। जैसे जैसे वह फ्लैप करता जा रहा था वैसे वैसे वह ऊपर और आगे की तरफ बढ़ता जा रहा था। अभी अब सारे फैमिली मेम्बर्स जो हैं वह उसका हौसला बढ़ाते हुए उसको उड़ने में मदद कर रहे थे। वह उड़ता जा रहा था, उड़ता जा रहा था <clears throat> और उड़ते उड़ते वह पहुंच गया अब कहाँ, वास्ट बेनिथ सी के पास, यानी कि जो समुद्र था वहाँ पहुंच गया। अब वहाँ पहुंचने के बाद क्या देखता है कि सभी फैमिली मेम्बर्स वाले अब नीचे पानी में उतर रहे थे। सभी उतरे। young seagull की बारी आई, वह भी उतर रहा था। उतरा जब तो उसके दोनों पैर जो हैं वह पानी के अंदर चले गए। उसको ऐसा लगा कि पैर के साथ अब शरीर भी अंदर चला जाएगा, तो उसे फिर से डर लग गया। वह फिर पंख को फड़फड़ाया, फिर ऊपर उठ गया। उसके मम्मी पापा यह कह रहे थे कि देखो नहीं डूबोगे पानी पर, जैसे ही पानी पर तुम्हारा बेली टच करेगा तुम फ्लोट करोगे उस पर, लेकिन वह मान नहीं रहा था, वह उड़ ही रहा था। लेकिन अब इतना पहली बार इतनी दूरी तक वह उड़ा था तो उड़ने के कारण वह एग्जॉस्ट हो गया था, थक गया था वह। तो थकान के कारण वह उड़ नहीं पाया और उसका पैर जो है वो पानी में गया। पैर के बाद उसका जब बेली टच किया वाटर पे तो वो फ्लोट करने लगा और जब फ्लोट करने लगा तो उसके मन के अंदर का जो डर है वह ख़त्म हो गया। अब वह फ्लोट कर रहा था, उसके चेहरे पर जो फियरनेस का जो क्वालिटी था वह ख़त्म हो गया। अब वह हंस रहा था। तो इस तरह से यह उसका पहला फ्लाइट था।
अब हम लोग देखें जरा mother seagull's tactic to make young seagull fly. The young waited a moment in surprise and wondered why did not his mother came nearer to feed him. Out of anger, he jumped to reach the fish, forgetting that he could not fly and fell outward with a scream and downward into space. His mother had swooped upward as he passed beneath her. He heard the sound of her wings. Then a great fear caught him. His heart stood still. He could not, he could hear nothing. तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि माँ जो थी वो क्या टेक्टिक की, टेक्टिक इसको लोग टेक्टिस भी पढ़ते हैं। तो young seagull जो था वह माँ के आने के बाद थोड़ा देर सरप्राइज में वेट कर रहा था और वो वंडर्ड भी हो रहा था कि उसकी माँ जो है वो और ज़्यादा नज़दीक आकर के उसको मछली क्यों नहीं दे रही है। गुस्से में वह जंप कर जाता है, जंप कर जाता है तो फिश के पास पहुंचने के लिए। अब इस स्थिति में वह यह भूल जाता है कि वह उड़ नहीं सकता है। तो वह जंप जैसे ही किया था तो मैंने बताया कि माँ पीछे हट गई थी, तो वह अब आउटवर्ड, अ, गिरने लगा, नीचे चिल्लाने लगा, आउटवर्ड और डाउनवर्ड। उसकी मदर जो है वह ऊपर ऊपर उड़ती जा रही थी। जब वह उसके नज़दीक से होकर के गुजरी तो वह अपने माँ के पंख की आवाज़ को सुना। तब उसको डर लग गया कि माँ तो उड़ रही है लेकिन मैं नहीं उड़ पा रहा हूँ। उसका हार्ट जो है वो बैठ गया, वह कुछ नहीं सुन पा रहा था डर के मारे उस समय। लेकिन ऐसा बस कुछ ही क्षण तक रहा। नेक्स्ट मोमेंट में वह यह फील किया कि उसका जो विंग्स है वह स्प्रेड हो गया बाहर की तरफ। वह फील किया the wind rushing against his breast feathers, कि हवा जो है उसके ब्रेस्ट फीदर्स से, अ, ब्रेस्ट फीदर्स के अगेंस्ट बहती जा रही है और हवा बह करके उसके स्टमक तक जा रही है, उसके विंग्स के अगेंस्ट जा रहा है। अब वह बिल्कुल सिर के बल नीचे नहीं गिर रहा था, वह धीरे-धीरे डाउनवर्ड और अपवर्ड जा रहा था। अब उसे डर नहीं लग रहा था। तो young seagulls का First Flight, इसके बारे में जानिए। The seagull screamed joyfully, he soared higher calling ga ga ga. Young seagull जो है वो बड़ा खुश होकर के चिल्लाया और वह ऊपर की तरफ जब उड़ रहा था तो वह गाना गाया, गा गा गा। उसकी मदर जो है वह उसे जवाब दी, गा कोल अह। Then his father flew over him screaming. तब उसके पिता जो थे वह ऊपर से उड़ते जा रहे थे, बेटा के ऊपर से उड़ रहे थे चिल्लाते हुए। उसके भाई बहन जो थे वह उसके चारों तरफ उड़ रहे थे। They were roaring and diving, way, a, diving कर रहे थे, हवा में तेज उड़ रहे थे। And he had completely forgotten that he had not always been able to fly. और ऐसा जब वह चारों तरफ अपने माहौल देखा तो वो बिल्कुल भूल गया कि उसे उड़ना तो आता ही नहीं है, बिल्कुल भूल गया वह। He pushed himself to dive and soar, और वह जो है young seagull वह भी डाइव और सोर करने में अपने आप को लगा दिया। The young seagull's landing on the green sea, ये भी मैंने आपको पहले बता दिया।
He went near the sea flying straight over it. वह उड़ते उड़ते सीधा उड़ते हुए कहाँ गया? सी के ऊपर। वहाँ क्या देखता है? वास्ट ग्रीन सी देखता है अपने नीचे। उसके पेरेंट्स और उसके siblings जो थे वह ग्रीन सरफेस पे लैंड कर गए, जो वाटर जहाँ था। They called him to do the same thing. और सभी नीचे लैंड करने के बाद young seagull को कह रहे थे तुम भी आओ, तुम भी आओ। He dropped his legs to stand on the green sea but his legs sank into. वह अपना पैर दोनों नीचे किया। यह सोचा था कि ग्रीन सी पर वह सीधा जैसे पैदल चलता है ठोस वस्तु पर वैसे ही वह खड़ा हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उसका पैर जो है वो पानी के अंदर चला गया। He tried to rise again, flapping his wings, but he could not. As he was tired and weak with hunger, he could not rise. वह ट्राई कर रहा था कि वह विंग को फ्लैप करके ऊपर उठ जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ऐसा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वह डर गया था और भूख के मारे कमज़ोर भी हो गया था, तो वह ऊपर उठ नहीं सका। उसका जो पैर है वह ग्रीन सी में डूबा। His belly touched it. उसका जो पेट है वह वाटर पे टच किया। But he sank no further. लेकिन डर तो उसको लग रहा था, लेकिन अब वह और ज़्यादा डूब नहीं रहा था, वह उस पर तैरने लगा। Around him was his family. उसके चारों तरफ उसके फैमिली वाले थे। वो काफ़ी ज़्यादा उसको प्रेज कर रहे थे, उसको डॉग फिश जो है उसका स्क्रैप ऑफर कर रहे थे कि लो खाओ। इनाम था वह, उसकी पहली उड़ान का इनाम था डॉग फिश का स्क्रैप्स। कंक्लूजन देखें हम लोग इस स्टोरी का। The story of the seagull is the story of overcoming one's fear to succeed. ये जो seagull की कहानी है, ये कहानी है कि जब तक व्यक्ति अपने डर पर जीत हासिल नहीं करता है तब तक वह सफल नहीं होता है। One learns by taking courage and not by sitting idle. हर किसी को साहस, अ, साहस का काम करना सीखना चाहिए, ऐसे ही बैठे नहीं रहना चाहिए। कुछ काम ऐसे होते हैं जिसमें साहस की ज़रूरत होती है, बिना साहस के सफलता नहीं मिलती है, और ऐसे ही डर के कारण बैठे रहने से वह काम होगा नहीं। और बहुत से जीवन में ऐसे काम होते हैं जिसके बगैर हमारा जीवन नहीं चल सकता है। He must trust his abilities because fear is only an illusion that holds us back. कहता है कि young seagull जो है उसे अपनी एबिलिटी पर विश्वास करना ही चाहिए, क्योंकि डर जो है ये एक इल्यूजन होता है, ये एक भ्रम होता है, और ये भ्रम ही हमें सफलता के पीछे रखता है, सफलता नहीं प्राप्त हो पाती है हमें। The young seagull could fly only when he let his guards down and did not think of the outcome but only gather the courage to reach his goal. Young seagull जो है वह उड़ पाया केवल सिर्फ इसलिए कि जब वह अपने डर को ख़त्म किया और उसका रिजल्ट क्या होगा, उड़ने के बाद क्या रिजल्ट होगा उसके बारे में नहीं सोचा, अपने साहस को बटोरा, तभी वह अपने सफल, अपने गोल को अचीव कर पाया।
When he overcome his fear, he forgets that he was afraid of flying. जब वह अपने डर पर जीत हासिल किया तो वह यह भूल गया कि उसे उड़ना नहीं आता। He did everything he used to worry about. उसके बाद वह हर वह काम करने लगा जिसके बारे में पहले वह चिंता किया करता था, चिंतित रहता था जिस काम को नहीं कर पाने के कारण। He flew directly over the sea and saw the green area. वह सी के ऊपर डायरेक्टली उड़ा और ग्रीन एरिया को देखा, माउंटेन्स को देखा नीचे। ही येल्ड हैप्पीली, वह काफ़ी खुशी होकर के गाया, नाचा और अपनी जीत पर काफ़ी गर्व हुआ उसे। तो ये स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। आप लोगों के कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.